हेलो एवरीवन, तो आज का वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं यहाँ पर बिटकॉइन के बारे में। एंड गाइस अगर हम देखें तो वन आवर के टाइम फ्रेम में Btc का जो चार्ट है वो हमें यहाँ पर बुलिश सिनेरियो में नजर आ रहा है। अब यहाँ पर आप लोगों को मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, तो सबसे पहले हम गूगल पे आप लोगों को एक इमेज दिखाते हैं जो है एक symmetrical triangle. And guys same चीज यहाँ पर आप लोग इस ट्रायंगल के अंदर देख सकते हो जो कि आप लोगों को यहाँ पर नजर आ रहा है। एंड गाइस यहाँ पर ये जो इमेज है इसके अंदर मैं आप लोगों को दिखा सकता हूँ कि यहाँ पर जो हमारा ट्रायंगल बन रहा है वो सिमेट्रिकल ट्रायंगल बन रहा है कुछ इस प्रकार से। एंड सेम चीज़ अभी वन आवर के टाइम फ्रेम में हमें Btc में होती हुई नजर आ रही है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा ये रहेगा। देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को ये ड्रॉ करना सिखाता हूँ कैसे आप लोगों को ड्रॉ करना है। सबसे पहले आप लोगों को ये तीर मिल जाएगा यहाँ पर, एंड उसके बाद यहाँ पर हमारा ये फर्स्ट रहने वाला है। एंड इसके बाद हमारा सेकंड टच हुआ, फिर इसके बाद यहाँ थोड़ा सा मूव हुआ, इसके बाद फिर से यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से हमने यहाँ पर वर्क किया है। और इसके बाद से यहाँ जाने के बाद हमारा एक जो नेक्स्ट मूव हो सकता है वो कहीं ना कहीं बीस हज़ार डॉलर की रेंज में हमें नज़र आ रहा है। तो फिलहाल के टाइम पे अगर इस तरह से यहाँ पर ये वर्क करने वाला है एंड जो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ मुझे नज़र आ रही है। बाकी आप लोगों को बताओ अभी आप लोगों को क्या नज़र आ रहा है Btc के अंदर। जहां तक मुझे उम्मीद है कि नेक्स्ट टारगेट जो होने वाला है वो बीस हज़ार चार सौ डॉलर पे Btc का रहने वाला है। वहां पर एक छोटा मोटा रिजेक्शन होकर के ये जो हमारे पास एक और ट्रेंड लाइन चल रही है उसके आसपास हमें देखने को मिलेगा। अगर हम फोर आवर के टाइम फ्रेम में भी देखें तो फोर आवर के टाइम फ्रेम में भी हमें ये चार्ट एक बुलिश सिनेरियो में ही नजर आ रहा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा यहाँ पर ये इस तरीके से भी हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल हमारा बन रहा है, तो ये भी एक बुलिश सिनेरियो में देखने को मिल रहा है। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। एंड अभी आप लोगों को एंट्री नहीं लेनी है, एंट्री पॉइंट में आप लोगों को मैंने यहाँ पर आप लोगों को बहुत जब ये थोड़ा सा उसको ब्रेक कर दे उसके बाद आप लोगों को एंट्री बढ़ानी है, जो कि करीब करीब उन्नीस हज़ार छः सौ डॉलर पे हमारी एंट्री पॉइंट रहने वाला है एंड बीस हज़ार चार सौ डॉलर पे एग्जिट पॉइंट हमारा रहेगा। सो फिलहाल के टाइम पे यही अपडेट है Btc के मूवमेंट में। एंड अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, ऐसी शॉर्ट टर्म अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।